नमस्यूस्तों मैं आरुही आरुही के चनल पर आप सभी का दिल से स्वागत है आज की जो रेसेपी है वो चिकन काली मिर्श फ्राइ की है यह रेसेपी बहुत अच्छी लगेगी अगर आप लोग चिकन खाने के सौकीन है तो एक बार जरूर इस रेसेपी को ट्राइ करिएग फुल वाच करिएगा तभी सारी चीजे समझ में आएगी अच्छे से सबसे पहले हमने गैस पे कुकर रख दिया इसमें डाला है मैंने बटर आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं मैं इस चिकन को कुकर में बना रही हूं लेकिन आप कढ़ाई में बना सकते हो कोई प्रॉब् दालिएगा कभी आपने चीकन काली मिश बनाई होगी तो अगर इस तरीके से नहीं बनाया तो इस तरीके से जरूर ट्राइ करना बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को तो जीरा जब अच्छे से चटकने लगे गैस को स्लो करके डाला था हमने अपना तड़का ताकि ज अच्छे से साफ सुत्रा कई पानी गरम पानी अच्छे से पानी को गरम करिए उसमें नमक ढालिए और फिर चिकन को धुलिए अच्छे से साफ कर के चिकन को बनाईए तो यहां पे सारे चिकन डालेंगे यहां पे हम जो चिकन लिये हैं यह चिकन 300 ग्राम है तो आप कितना कमजादा अपने हिसाब कर सकते हैं भूनना है भूणना है थर मिजिशे छापे के लिए बहुतेicipंगे शरअगों अगर आप के पास बटर नहीं है तो यहाँ पर आप मखन ले छंगे सकती है घर का बना हुआ या तो घंग ङल सकती है लेकिन तेल नहीं लिए जो काली मिज चिकन ना बना रहें हैं इसमें नहीं अच्छा लगता है तो इसका फलेवर बहुत अच्छा खूल गाथा तो इस लिए आपको यहाँ पे बटर ही उच करना है और चिकन को अच्छे से सौफ्ट पका लेना है जब ही आप चिकन लेने जाते हो चोटा चिकन ले ए वह खाने में आप लोग अछा लगेगा बहुत बढ़ा चिकन ना लें तो इसे ढाक के हम पका लेंगे उसके बॉसके बाद हम लोग यहां पर डालेंगे काली देंट गुञत ना अपर मसालों में सिर्फ काली मिष थोड़ी सी हिसाब से काली मिर्ज को कम भी कर सकते हैं हमली मिर्ज अब पका लेना हैं और यह देखे अच्छे से टूट भी रहते हैं हमारे चिकर अच्छे से पग गया थे हम लोगों ने सर कर लिया है तो जब भी आप सर करते हैं तो इस तालिमिश पे थोड़ी से नीबू डाल के सर करिएगा हलका सा ज्यादा नहीं अपने टेस्ट के अनुसार इस पे नीबू